Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में ना, जो आपको ये बताएंगे कि आपको कोई इंसान ना बहुत ही ज़्यादा याद कर रहा है। जब हमें ना कोई बहुत ही ज़्यादा याद करता है तो हमारे साथ ना कई सारी चीज़ें होने लग जाती हैं और यही सारी चीज़ों के बारे में ना आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले नंबर का पॉइंट कि जब आपके मन में किसी इंसान का विचार आता है और आप उस इंसान को याद करते करते बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाते हो और इतना ज़्यादा इमोशनल हो जाते हो ना कि आपकी आंखों से आंसू आने लग जाते हैं। आप रोना भी नहीं चाहते, आप इमोशनल होना भी नहीं चाहते, पर फिर भी आपके मन के अंदर, आपके दिल के अंदर आपको एक अलग सी फीलिंग ना फील होने लगती है और जिस कारण आपकी आंखों से आंसू निकल आते हैं। अगर ऐसा ही सेम आपके साथ भी हो रहा है ना तो समझ जाइए कि जिस इंसान को आप याद कर रहे हो ना वो इंसान भी आपको बहुत ही ज़्यादा ना याद कर रहा है। और दूसरा पॉइंट, आप अपने कामों में लगे हो पर अचानक अचानक में रह रहकर आपको उसी एक इंसान की बातें याद आ रही हैं, आपके मन के अंदर ना उसी इंसान की बातें घूम रही हैं। हो सकता है आप अपनी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ चुके हो और आपको बरसों की कोई भी पुरानी बातें अपने आप ही आपके भीतर आपको याद आ रही हैं। जब ऐसा आपके साथ हो रहा है ना, कोई ऐसी पास्ट की बातें आपके मन के अंदर घूम रही है, उस इंसान से रिलेटेड कोई बातें आपके दिमाग में आ रही है ना और अपने आप उस इंसान की आपको याद दिला रही है, तो समझ जाइए ये कुछ और नहीं, उस इंसान के याद करने के कारण ही ना आपके साथ ये सब कुछ हो रहा है। क्योंकि जब कोई इंसान हमें बहुत ही ज़्यादा याद करता है ना तो हमारे साथ भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से ना हमारा सारा ध्यान हट कर उस इंसान की तरफ चला जाता है। और ऐसा ना इसलिए होता है क्योंकि उस मोमेंट पे ना उस इंसान की जो यादें हैं ना उसकी एनर्जी आके हमें रिमाइंड कराती है और हमें ये बताने की कोशिश करती है कि इस समय इस मोमेंट पे भी ना वो इंसान हमें याद कर रहा है। और तीसरा पॉइंट, सपने में ना उस इंसान का आपको बस चेहरा दिखाई देना या फिर वो इंसान आपको दूर खड़ा होकर दिखाई देना या उसका साइड फेस, या आपको ऐसा लग रहा है कि उसके ही जैसा कोई इंसान खड़ा है ना, और ये चीज़ें आपके साथ बार-बार हो रही हैं, आपको बार-बार ये सब कुछ ड्रीम्स में दिखाई दे रहा है ना, तो ये ना एक इशारा है कि वो इंसान भी ना आपको बहुत ही ज़्यादा याद कर रहा है। जब कोई इंसान हमें याद करता है ना तो हमें कई बार ना सपने में मैसेज मिलते हैं, हमें सबकॉन्शियसली हमारा माइंड ना बताने की कोशिश करता है, वो एनर्जीज आके हमें बताती हैं कि इस मोमेंट पे वो हमें याद कर रहा है। पर यहाँ पे ना एक सवाल आता है कि जब कोई हमें इतना ही याद कर रहा है तो हमें वो कॉल और मैसेज क्यों नहीं कर देता। पर यहाँ पे आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि हर इंसान की सिचुएशन अलग होती है और हर सिचुएशन में ना कोई ना कोई ऐसी चीज़ें होती हैं जिस वजह से ना दो लोग आपस में एक दूसरे से खुलकर बात नहीं कर सकते। हो सकता है कोई उनके बीच सीरियस फाइट हुई हो, हो सकता है उन्होंने बहुत दिनों से एक दूसरे से बात करना अपने आप ही बंद कर दिया, इस वजह से ना हम जो अपने मन के अंदर फील कर रहे हैं ना, और वो फीलिंग्स के लेवल पे हमें क्या चीज़ें अपने खुद के भीतर भी फील होती है ना, इन सारी चीज़ों के बारे में ये सब कुछ है। क्योंकि जब कोई डायरेक्ट आपको कॉल नहीं कर रहा है तो ये भी हो सकता है कि कोई इंसान अपने ईगो में आकर आगे बढ़कर आपसे बात नहीं करना चाहता। पर ये जो कुछ भी पॉइंट है ना, ये हमारे साथ हमें फील होने लग जाते हैं जब कोई सामने वाला इंसान ना हमें बहुत ही ज़्यादा याद करता है। सो गाइस, जब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.